और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों को कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बनने जा रहा है काला वाला चना, जो बहुत बढ़िया बन के तैयार होता है, बहुत स्वादिष्ट बनता है। बच्चों को स्पेशली काला चना बहुत पसंद आता है। अगर इस ट्रिक्स के द्वारा आप बनाएंगे तो उनको ज़रूर पसंद आएगा। थोड़ी सी सामग्री के द्वारा बन जाता है, झटपट बनने वाली रेसिपी है। और चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलके बनाते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों एक लाइक तो बनता ही है। अगर इसी तरह की और वीडियो आप देखना पसंद करते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल नहीं भूलना। अपने दोस्तों, मित्रों, रिश्तेदारों के साथ शेयर करें जो आपके अपने हों। ये काला चना है। काला चना रात भर के लिए हमने पानी में भिगो दिया था। करीब सात से आठ घंटे बाद, गर्मी का दिन है, ठंड का दिन हो तो ज़्यादा टाइम लगता है। जितना चना है उसका तीन गुना हमने पानी डाला था। अभी गर्मी का दिन है इसलिए उस पानी को हम निकाल देते हैं, दूसरा पानी इसके अंदर हमने डाल लिया है। एक प्रेशर कुकर लिया हमने, उसके अंदर चने और पानी डाल देते। चने के साथ हमने उतना पानी डाला है कि चना डूबा रहे, बहुत ज़्यादा इसके अंदर हमने पानी नहीं डाला है। एक टेबल स्पून इसके अंदर हमने नमक डाल दिया, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। इसको हमने हिल चम्मच के द्वारा चला दिया है और उसके बाद इसका ढक्कन लगा के करीब दो से तीन सीटी के आने तक इसको पका लेते हैं। जब तक चना में सीटी आएगी तब तक बाकी सामग्री हम देख लेते हैं। आधा टेबल स्पून इसमें हमने हल्दी लिया, आधा टेबल स्पून हमने जीरा लिया, एक टेबल स्पून गरम मसाला है, साथ ही अदरक हमने लिया है और उसके साथ साथ लहसुन की दस से बारह कलियाँ, पाँच से छः हरी मिर्च है, एक हमने मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है। अब हम मिक्सी का जार ले लेते हैं और उसके अंदर सबसे पहले हमने टमाटर डाल देना, साथ ही हरी मिर्च, अदरक और लहसुन डाल के एक इसका बढ़िया हम पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो हमने कढ़ाई रख दी, इसके अंदर करीब तीन टेबल स्पून हम सरसों का तेल डाल देते हैं, क्योंकि सरसों के तेल में बना हुआ चना बहुत ही टेस्टी होता है। जब तक तेल गर्म हो रहा है तब तक हम मसाले को जार से निकाल लेते हैं। इस मसाले को एक कटोरी के अंदर हम खाली कर लेते हैं। साथ में हमने थोड़ा सा धनिया बारीक काट के लिया है और लगभग एक पिंच हमने हींग ले ली है। तेल हमारा गर्म हो गया, उसके अंदर हमने हींग डाल दी और हींग डालने के साथ साथ इसके अंदर हमने जीरा डाल दिया, साथ ही हमने हल्दी पाउडर और उसके साथ जो हमने पिसा हुआ मसाला लिया था उसको भी इसके अंदर डाल देते। कलछुल की सहायता से इसको हम चला लेते। मसाला गैस पे पक रहा है तब तक हमारा चना तैयार हो गया है और इसको हम देख लेते हैं। देखिए हमारा चना एकदम तैयार है। सिर्फ हमने इसमें दो सीटी लगाई है, सिर्फ नमक डाला है, बाकी हमने इसमें बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर कुछ नहीं डाला। कितना बढ़िया चना पक के तैयार हुआ। ये आज की चने की सबसे बड़ी ट्रिक थी। अब उधर मसाला हमारा तैयार हो रहा है भून के और इसने तेल छोड़ दिया। अब इसके अंदर हम मसाले को डाल देते हैं और साथ ही साथ इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालें, क्योंकि हमने चना में नमक डाल दिया तो बहुत ज़्यादा इसके अंदर नमक नहीं डालेंगे। सिर्फ आधा टेबल स्पून इसमें हमने नमक डाला, एक टेबल स्पून इसके अंदर हमने गरम मसाला डाला है। अंदर आप चना मसाला भी डाल सकते हैं। मसाला भुन के तैयार हो गया। उबला हुआ चना पानी के साथ इसके अंदर हम डालेंगे। हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही आपने सुना। अगर पानी, चने का जो पानी जिसके अंदर हम चना पकाते हैं, सबसे ज़्यादा पौष्टिकता उसी पानी के अंदर रहती, इसलिए इस चने को हम पानी के साथ ही इसके अंदर डाल देते हैं और इसको मिलाते हुए करीब 10 से 12 मिनट तक हमें पका लेना है। भूनते भूनते चना देखिए इस तरह से पक के तैयार हुआ। सरसों के तेल के द्वारा लोहे की कढ़ाई में बना हुआ चना तैयार हो गया। अब इसके अंदर हम थोड़ी सी धनिया मिला लेते हैं और इसको अच्छी तरह से हम मिला के तैयार कर लेते हैं। गैस को हमने बंद कर देना है। अब इस चने के अंदर एक नींबू का रस मिला देते हैं। बिल्कुल सही आपने सुना, एक नींबू हमने उसका रस निकाल लिया है। इसके अंदर चने के अंदर अच्छी तरह से मिला लेते हैं। ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। इस तरह आप चना बनाइए, अपने परिवार अपने बच्चों के साथ बैठ के खाइए, अपने मित्रों के साथ। इन्हीं ट्रिक्स के द्वारा ये मसालेदार चना बन के तैयार हुआ। आप अपने घर में फ्रेश बनाइए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। हफ्ते में एक दो बार ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इसी तरह की और वीडियो आप देखना पसंद करते हो तो बार बार आप shweta paak kala देखें। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ। बाय दोस्तों एंड टेक केयर।